नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel JK student defence point T army updates में। आज की वीडियो में बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। आप लोगों को बता दें कि जिस सेट नंबर है आप लोगों का सिक्स, अगर आप लोगों ने छेवां सेट है, अगर आप लोगों ने पहले पाँच सेट नहीं देखे हैं, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। हर सेट में क्वेश्चन चेंज है और ये क्वेश्चन किसी भी आप लोगों के कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रहे हैं, जिसमें आप लोग Indian army, paramilitary forces, Jammu Kashmir police, JKSSB या कोई भी एग्जाम देने जा रही हैं, B S F, C S F, I T B P, tradesman, जो भी आप लोगों को किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है अकॉर्डिंग टू सिलेबस और पुराना पेपर है ये बार बार पूछे जाते हैं, इसे रिपीट होते हैं, इसलिए आप लोगों को मिक्स टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। इसलिए आपको बता दें कि हम धीरे धीरे टफ कर रहे हैं लेवल। आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताना है कि आप लोगों को हमसे कम 20 से 25 क्वेश्चन दिखाने वाले हैं। 10 से 12 मिनट्स का वीडियो रहेगा। इनमें आपको कमेंट करने की आप लोगों को इससे पहले आप लोग कितने आते थे, आप लोग कितने पानी में हैं, आप लोगों की तैयारी क्या है, ये पता चल जाएगा। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन होगा, the people of Indus civilization were not familiar with copper, silver, tin या आयरन। इसका आंसर रहने वाला है डी पार्ट, यानी कि आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Indian society is well known for its, Indian society well known for its किसके लिए है? Religious unity, social unity, culture, social stratification के लिए। इसका आंसर जो रहेगा, इंडियन आर्मी में बार बार पूछे गए क्वेश्चन है जी, इसका आंसर रहेगा सोशल स्ट्रेटिफिकेशंस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the capital of Kanishka, Kanishka की कैपिटल क्या है? पेशावर, लाहौर, काबुल या सरहिंद। कनिष्का की कैपिटल बता दें तो ये है पेशावर। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा सकता है। आपको बता दें कि पाकिस्तान की कैपिटल भी एक बार पूछा गया था। पाकिस्तान की कैपिटल आपको बता दें कि इस्लामाबाद है। काफ़ी बच्चे लाहौर लगाते हैं, बट आपको बता दें कि पाकिस्तान की जो कैपिटल है वो इस्लामाबाद है। फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो Muslim League was found in, Muslim in Dhaka. ध्यान रखें, कई बार ऐसे भी पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ पे हुई थी, तो ये ढाका में हुई थी। और मुस्लिम की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1906 में। उसके बाद when did the first world war start, यानी कि पहली जो लड़ाई है वो कब शुरू हुई थी? फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 में शुरू हुई थी। बी पार्ट इसका आंसर है 1918 तक चली थी, ये ध्यान रखना है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, सिक्स क्वेश्चन की बात करें, when which of the following pair about the Independence Day is wrong, यानी कि इनमें से कौन सा पेयर है, जैसे, जैसे इंडिया 15 अगस्त को आ, हुआ था, पाकिस्तान 14 अगस्त को हुआ था, बांग्लादेश और अमेरिका कब हुए थे, ये जो गलत है वो आपको टिक करना है। इसका आंसर जो है वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश जो है वो 14 अगस्त को आपका इंडिपेंडेंस नहीं हुआ था। अमेरिका 4 जुलाई को हुआ था, 15 अगस्त को इंडिया, 14 अगस्त को पाकिस्तान, बट बांग्लादेश 14 अगस्त को नहीं हुआ था। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो layer of atmosphere nearest to the earth, जो नियरेस्ट ज्योग्राफी का अच्छा क्वेश्चन है, जो लेयर है आपको बता दें कि atmospheric nearest to the earth के, ये है आपकी ट्रोपोस्फेयर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, twin planet of the earth is called. Twin planet जो है ज़मीन पर उसे किसे बोला जाता है? काफ़ी टफ लग रहे होंगे आपको, आसान नहीं है दोस्तों।
इसी लेवल के एग्जाम पूछे जाते हैं, काफ़ी क्वेश्चन आप लोगों ने बड़े नहीं होते। ट्विन प्लैनेट इज का earth is called, twin planets की बात करें तो twin planet of the earth is called होता है वीनस। हॉटेस्ट प्लैनेट भी वीनस को बोलते हैं। प्लैनेट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। रेड प्लैनेट आपका मार्स होता है, हॉटेस्ट प्लैनेट वीनस होता है, ब्राइटेस्ट प्लैनेट आपका जुपिटर होता है और ट्विन प्लैनेट जो अर्थ का होता है ये भी वीनस को ही बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चाइना सारो इज जे रहेगा, चाइना सारो का होगा ये आंसर है। चाइना सारो की बात करें तो इसका आंसर ए पार्ट है, यानी कि हुंगांग ही। और टेंथ क्वेश्चन की बात करें the Nilgiri are part of, Nilgiri किसका पार्ट है, ये वेस्टर्न घाट का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इलेवेंथ क्वेश्चन की बात करें तो नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट सिचुएटेड कौन सी रिवर पर करता है, यह है तुंगभद्रा, ए पार्ट इसका आंसर है। और उसके बाद जोजिला पास कहाँ पे लाई करता है, हिमाचल प्रदेश, यूपी, पंजाब या कश्मीर में। जोजिला पास जो है ये कश्मीर में है, जम्मू कश्मीर में। थर्टीन क्वेश्चन की बात करें तो largest steel plant was installed in, largest steel plant जो है वो कहाँ पे इंस्टॉल्ड है, बैलाली, जशमेदपुर, रूरकेला या दुर्गपुर। इसका आंसर जो रहेगा आपका, इसका आंसर रहेगा आपका जमशेदपुर। लार्जेस्ट स्टील प्लांट आपका जमशेदपुर में है। The first H M T factory was started, first H M T factory कहाँ पे स्टार्ट है? फोर्टीन क्वेश्चन की बात करें तो first H M T factory was started जो कहाँ पे हुई है, बेंगलोर में। आप लोगों को बता दें कि वीडियो को डिस्क्रिप्शन में हम एक लिंक दे रहे हैं, वो करंट अफेयर की वीडियोस होती है हमारी डेली, हमारे दोस्त का चैनल है वो, उस चैनल को सब्सक्राइब करें, उसमें दस करंट अफेयर के क्वेश्चंस डेली जब डालते हैं वो वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिल सकती है। उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और करंट अफेयर पीडीएफ के तहत आपको मिल जाएगा, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी आप लोगों को बता दें कि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, South Gangotri is located in, South Gangotri कहाँ पे लोकेट करती है, ये करती है अंटार्कटिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, how many article in the constitution of India, constitution of India में कितने आर्टिकल है, ये है आप लोगों के तीन सौ पचानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, minimum age for the prime minister, prime minister बनने की कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए, ये है आपकी पच्चीस साल। आपको बता दें कि जो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं बार बार। Sharda act is for, Sharda act किसके रिलेटेड है, ये है चाइल्ड मैरिज के related. The permanent member of the security council are, permanent member security council के कितने हैं, ये है पाँच है। आपको बता दें कि जो आप लोगों का इंटरनेशनल होते हैं सिस्टम, इंटरनेशनल सेक्रेटरीट, जिस तरह से आप लोगों का डब्ल्यू एच हो गया, हाँ, W U N, U N O, United Nation Organisation, इन सभी के रिलेटेड आप लोगों को स्टडी कर लेनी है, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रही हैं। सेक्रेटरीट ऑफ सार्क, सार्क का सेक्रेटरीट कहाँ पे है, यह काठमांडू में। First passenger train India started सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, जो मुंबई से लेकर कहाँ तक चली थी, ये चली थी थाने तक। किसका आंसर हो गया बाईस की। Which one of the following is anti tank, anti tank missile कौन सी है, ये है आप लोगों की Nag, N A G, B part इसका आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तेईस की, the largest island of the world is, largest island world का कौन सा है? यह है ग्रीनलैंड। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, who was the first recipient of the Bharat Ratna award, सबसे पहले किसको मिला था? ये मिला था आप लोगों का राजा गोपालचरी को। हमारा कोई क्वेश्चन गलत होता है कमेंट जरूर करें। First Asian game held in उन्नीस सौ इक्यावन, फर्स्ट एशियन गेम उन्नीस सौ इक्यावन में हेल्ड हुई थी और कहाँ पे हुई थी? काफ़ी बच्चे टोक्यो टोक्यो लगाते हैं बट इसका आंसर दिल्ली है। उसके बाद जहाँ पर आप लोगों को बता दें कि इंग्लिश वगैरह के क्वेश्चन हो गए हमारे पास, इन सभी को नहीं पढ़ेंगे, नेक्स्ट सेट में कवर करेंगे। भंडार है हमारे पास पूरे क्वेश्चंस का, ये क्वेश्चन किसी न किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद आप लोगों को बताते हैं कि आपको एक क्वेश्चन हम देते हैं मैथ का, आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताना है। और आपको बता दें कि in how many ways can six girl be seated in empty chairs. 94, sorry ये वाला क्वेश्चन नहीं, आम, आप लोगों को देंगे, हम क्वेश्चन देंगे आप लोगों को कोई मैथ का बढ़िया सा क्वेश्चन दिखे, बट आपको what is the number of digit in the numerical form of eight seventeen. Ninety seven question का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और कमेंट करके ये बताना है कि आप लोगों को लगभग कितने क्वेश्चन ठीक हुए हैं। लगभग बीस से पच्चीस क्वेश्चन ही दिखाए, आज ज़्यादा नहीं, क्योंकि आज आपको बता दें कि हमारे पास इक्विपमेंट सिस्टम नहीं था, यानी कि आप लोगों को जो हथियार होता है, जो वेपन जिसे आप लोग बोलते हैं पेंसिल, पेन नहीं था मेरे पास, उसके वजह से मैं आंसर वगैरह नहीं लिख पाया, इसलिए आपको बता दें कि प्रॉपर तरीके से नहीं काम कर पाया। इस सेट को, आने वाले सेट को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाएंगे आपके लिए। हर सेट में क्वेश्चन चेंज है, इसलिए आप लोग पढ़ाई करें। दोस्तों आपको बता दें कि काफ़ी सारे एग्जाम आने वाले हैं कि अगर आप लोग स्टडी करेंगे, इस टफ टाइम में स्टडी करेंगे तो आप लोगों को सक्सेस मिलेगा, दौड़ के कुछ नहीं मिलता। आपको बता दें कि व्यूज़ की व्यूज़ में कमी आ गई है, सौ सौ बंदा, डेढ़ सौ डेढ़ सौ, दो सौ दो सौ बंदा वीडियो देख रहा है, क्योंकि बंदों को चाहिए भर्ती, एग्ज़ाम की डेट, सिर्फ पढ़ना नहीं है, एग्ज़ाम की डेट चाहिए और साथ में न्यू भर्ती चाहिए। भर्ती कब आए, फॉर्म फिल किया और बस रनिंग की तैयारी की और फाइनल में सिलेक्शन नहीं, क्योंकि आपको पता है पचास परसेंट सिलेक्शन होती है इंडियन आर्मी की, पचास परसेंट होती है। और बाकियों की बात करें अगर चार चार हज़ार बंदा फिट हुआ था उसमें लगभग दो हज़ार सिलेक्शन होती है इंडियन आर्मी की। और टीए की आपको बता दें कि टीए का भी यही रहता है, बट अगर आप लोग बीएसएफ सीएसएफ की बात करें या पैरामिलिट्री की, एसएससी जीडी की, तो उसमें आपको बता दें कि अगर बीस हज़ार फॉर्म लगे हुए हैं, बीस हज़ार अगर आप लोगों को बता दें कि एक लाख फॉर्म लगा हुआ था उसमें सिलेक्शन लगभग दो से तीन हज़ार की होती है। पैरामिलिट्री में कंपटीशन ज़्यादा है, इंडियन आर्मी में कंपटीशन इतना नहीं, बट फिर भी आप लोगों को पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। हमारा काम आपको अपडेट्स करना है, गाइड करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करवाना है। बाकी आप लोग किस तरह से पढ़ाई करते हैं वो आप पर डिपेंड करता है। All the best. Normal temperature of the human body भी यहाँ पर पूछा गया है। नॉर्मल टेम्परेचर होता है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। अच्छे क्वेश्चन है साइंस के भी हमारे पास, बट आपको बता दें कि टाइम इतना इजाज़त नहीं देता, क्योंकि आपको बता दें कि हाँ, लिमिटेड टाइम रहता है। All the best.